टॉप टेन फैक्ट्स अबाउट सी अंतरिक्ष से जब पृत्वी को देखो तब पृत्वी नीली नजर आती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारी पृत्वी का एक बड़ा भूभाग समुद्र ने घेर रखा है समुद्र पृत्वी पर सबसे ज्यादा शक्तिशाली लिविंग एलिमेंट होते हैं समुद्र पर बनाई गई पिछली वीडियो पर आपने हमें भरपूर प्यार दिया था जिसके कारण एक बाद टॉप टेन हिंदी हाजर है कुछ नए फैक्ट्स के साथ अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो के बाद जरूर देख लेना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल टॉप टेन हिंदी को सब्सक्राइब करना न भूले अपने डाइविंग सूट को पहन लीजिए क्योंकि अब हम समुद्र में गोता लगाने के लिए बिलकुल तैयार है ये बाद तो आप भी कही न कहीं मानते ही होंगे समुद्र एक अलग ही दुनिया है समुद्र के पास अपनी जीले हैं अपनी ही नदिया हैं और समुद्र के पास अपने ही जरने और ट्रेंच भी हैं ये सब समुद्र को रहस्वे बनाते हैं समुद्र के अंदर मौजूद जीव प्रकृती के सबसे अनूठे जीव हैं उधारन के लिए कोरल को ही देख लीजिए वोरी दुनिया के जीव सूरे की रोशनी की जरूरत के साथ जीते हैं वही कोरल पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता और वो अपने लिए समुद्र की रोशनी खुद बना लेती है ऐसा वह इसलिए गरती है क्योंकि कोरल के ज़्यादा जीव हम लगातार यही सुनती रहते हैं कि दुनिया की जन संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और इस तरफ कुछ काम करना लेकिन यह बहुत कम लोग जीव जानते हैं कि जमीन से ज्यादा समुद्र की जीव संख्या है अब आप यहीं कहेंगे कि इन छोटी चोटी मचलियों से इंसानों का क्या मुकाबला लेकिन यहां कुछ प्रतिशत की बात नहीं है दोस्त दुनिया में जितने भी जीव हैं उनमें से लगभग 85 प्रतिशत जीव समुद्र के अंदर रहते हैं यानि कि हम इंसान को मिलाकर 5 प्रतिशत ही हुए जैसे जैसे हमारी सम जमीन इंसानों के अलग-अलग स्वार्थ के कारण खराब हो रही है वेग्यानिक मानते हैं कि आने वाले सालों में यह प्रतिशत और भी बढ़ जाएगा इतना ही नहीं वेग्यानिक यह भी मानते हैं कि ग्लोबल वर्मिंग के कारण पूरी प्रत्वी डूब जाएगी हाल पर पानी की समस्या बहुत ज्यादा विक्राल है और इस समस्या का हल ढूंड लिया गया है वे सोल्यूशन आइसबर्ग हो सकते हैं जी हां दोस्तों इंटाक्टिका का एक आइसबर्ग जिसे हम लोग यूहीं बेकार समझते हैं उसमें लगभग 20 बिलियन ग्यालन पानी होत है कि वे आइसबर्ग को खीच कर वहां तक लेकर आएगी हलांकि यह बहुत ज्यादा आसान नहीं होगा लेकिन इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं है साथ समुदर आपको चीटी की तरह मसल सकता है यह थोड़ा सा ड़ाने वाला ज़रूर है लेकिन यह सच है समुदर आपको चीटियों की तरह मसल सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि समुद्र में जितना ही आप नीचे जाते हैं उतना समुद्र का दबाव बढ़ता जाता है ऐसा इसलिए क्योंकि जब आप नीचे जाते हैं तब आप समुद्र के पानी को उपर की तरह धगेल रहे होते हैं और जिसके करण दबाव बरता ही चला जाता है आम तोर पर समुद्र का पानी इतना ज्यादा दबाव भरा नहीं होता लेकिन अगर मैं बात करूं मरियाना ट्रेंच की तो वो जगा निश्चित ही दबाव से भरी हुई है अब आपको लगेगा की मैं ये क्या के रहा हूँ बला समुद्र में इंटरेंट कैसे हो सकता है लेकिन दोस्तों ये सच है फूरी तरह से सच समुद्र में इंटरेंट मौजूद है बले ही वहाँ पर उसका एक्सेस ना हो पर अगर हुआ भी तो आप कौन थोड़े ही समुद्र में इंटरेंट चलाने जाओगे समुद्र में इंटरेंट भले ही ना हो लेकिन दुनिया भर में समुद्र के कारण ही इंटरेंट का एक्सेस है ऐसा इसलिए क्योंकि इंटरनेट के तार समुद्र के जरीए ही दुनिया भर के हिस्सों में पहुँचे है एक कमपनी एशिया पैसिविक एकनॉमिक कॉर्पोरेशन की अगर माने तो overseas conversation का लगभग 97 प्रतिशत हिस्सा इन केबल्स की करण ही हो पाता है अगर ये केबल्स ना हो तो हम दूसरे देशों में होने वाले क्रिकेट मैच का मज़ा शायद ही ले पाए अब तक सुनेगे सबसे तेज समुद्री आवास 1997 में आई थी शक्तिशाली था कि इसे लगभग 3000 मील दूर से भी सुना जा सकता था हलांकि आज तक लोगों को ये पता नहीं चल पाया है कि ये साउंड आखिर आया कैसे कुछ वेग्यानिकों को लगा समुद्र में किसी बड़े जानवर की करण ऐसा हुआ था लेकिन समुद्र में इतना बड़ा जानवर कोई है ही नहीं इतना भयानक साउंड एक आइस्क्वेक के करण हुआ था। आइस्क्वेक एक घटना को कहा जाता है जब आइस्बर्ग अपने सोर्स से तूट जाता है। 4. सुनामी और ज्वालमुखी सुनामी और ज्वालमुखी के बारे में तो आप अच्छी तरह से जानते ही होंगे। इनसे प्रित्वी पर लोगों का जन जीवन प्रभावित होता ही रहा है। आपने प्रित्वी पर फटने वाले कई सारे ज्वालमुखी के बारे में सुना हो लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं प्रित्वी से ज्यादा समुद्र ज्वालमुखी से होने वाली घटनाओं का गेंद्र है समुद्र के अंदर बहुत सारे ज्वालमुखी से जुड़ी घटनाएं लगातार होती रहती हैं एक सोर्स के मताबिक प्रित्वी पर होने वाली लगभग 90 प्रतिशत वॉलकेनोस वाली खटनाएं समुद्र के अंदर होती हैं और इनका एक बड़ा हिस्सा दक्षणी पैसिविक ओशियन में होता है वहाँ पर एक जगा है जो न्यू यॉक से ज़्यादा बड़ी नहीं है लेकिन उस जगा पर लगभग 1130 वॉलकेनोस एक साथ लाइन से लगे हुए हैं इससे दुनिया की सबसे ख़दरनाक जगाओं में से एक गिना जाता है क्या आप वहाँ जाना चाहेंगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं बात जब जवालमुखी की हो रही है तो ये बताता चलों कि अधिकांश सोनामी जवालमुखी के कारण ही आती है इंसानों की तरह ही वाइट शाक को भी कैफे में घुमनब बहुत पसंद है और वाइट शाक कैफे इसका एक सटी कुदारन है ये पता चला 2002 में समुद्र की ओपर पैनी नजर रखने वाले साइंटिस्ट ने पाया कि जब पैसिफिक ओशिन में ठंड बढ़ जाती है तब शाक एक खांस जगा पर चली जाती है ये जगा कैलिफोर्नी और हवाई के बीच में ही है जब शाक समुद्र की ठंड से बेहाल हो जाती है तब वो उस जगा की तरफ निकल जाती है वेग्यानिकों ने देखा कि शाक वहाँ आराम के लिए जाती है इसलिए उन्होंने उस जगा का नाम वाइट शाक कैफे रख दिया आपको कह लगता है उस जगा का क्या नाम होना चाहिए था हमें कमेंट करके जरूर बताएं इंसानों की तरह ही शाक वी जल्दी ही वेगेशन से आ जाती है जब किनारों पर गर्माहट बढ़ जाती है दुनिया का सबसे बड़ा जहरना कहा मौझूद है? सोचिए सोचिए दिमाग पर जोर डालिये अगर आपका जबाब वेनेजविला का एंजल वाटरफॉल है तो आपका जबाब गलत है एंजल वाटरफॉल की उचाई बस 32 फीट है लेकिन ये समुद्र में मौझूद स्ट्रॉट के सामने कुछ नहीं है ये उचाई में लगभग 11,000 फीट का है हलांकि समुद्र के अंदर होने के कारण ये पता नहीं चलता इसका निर्मान अलग-अलग तरह के तापमान के कारण हुआ इसके गिरने और बनने वाली जगहों का तापमान अलग-अलग है और इस कारण से गिरता है ये अपने तरह का अनूठा वाटरफॉल है इस वाटरफॉल के गिरने की दर लगभग 123 मिलियन क्यूबिक फीट पर सेकेंड है जो कि विशाल का नाइगरा फॉल से लगभग 50,000 गुनस ज्यादा है समुदर में ऐसा बहुत कुछ है जो की आपको हैरत में डाल सकता है लेकिन वो अब तक पानी के अंदर होने के करण चुपा हुआ है एक रहस जमई मरियाना ट्रेंच अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ से सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे मरियाना ट्रेंच जो की समुदर का सबसे गहरा स्थान है महाँ पर आज तक इतने लोग भी नहीं गए जितने की चांद पर जा चुके हैं जी हाँ दोस्तों हमारा मरियाना ट्रेंच जो की हमारी प्रित्वी पर ही मौझूद है चांद से भी ज्यादा अंसुलचा है चांद पर अब तक लगभग एक दरजन से भी ज्यादा लोग जा चुके हैं लेकिन मरियाना ट्रेंच में गिंती के तीन लोग हैं जिनोंने जाने की हिम्मत दिखाई है आप इस बारे में शिरुवात में जान चुके थे कि मरियाना ट्रेंच में परिस्तितियां कितने खदरनाक है मरियाना ट्रेंच की लंबाई लगभग 2540 किलोमीटर है और ये लगभग 79 किलोमीटर चौड़ा इलाका है ये तो बस इसकी उपरी सतह की बात है अंदर ये और भी ज़्यादा विशाल काय है इसकी गहराई लगभग 10,809 मीटर दर्च की गई है तो दोस्तों ये थे हमारे समुद्रों से जोड़े फैक्ट्स वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप ऐसे ही वीडियोस प्रित्वी के फैक्ट्स के बारे में देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में नजर जरूर आगे झाल